नमस्कार, आप देख रहे हैं EasyShiksha. मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान और आज हम बात करेंगे जामिया मिलिया इस्लामिया के बारे में। जामिया मिलिया इस्लामिया, इसका मतलब होता है राष्ट्रीय इस्लामी विश्वविद्यालय, यानी कि नेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी। ये दिल्ली में स्थित भारत का एक प्रमुख सार्वजनिक विश्वविद्यालय है। इसे केंद्रीय विश्वविद्यालय का स्तर हासिल है। ये नई दिल्ली के दक्षिणी क्षेत्र के ओखला में यमुना के किनारे स्थित है। ये 1920 में ब्रिटिश शासन के दौरान स्थापित किया गया था। 1988 में भारतीय संसद के एक अधिनियम द्वारा केंद्रीय विश्वविद्यालय बनाया गया था। दिल्ली के सर सरवर जंग ने विश्वविद्यालय का डिजाइन किया था। आप जानते हैं इस यूनिवर्सिटी के इतिहास के बारे में। डॉक्टर जाकिर हुसैन का मकबरा। भारतीय स्वतंत्रता से पहले 1920 में मुस्लिम नेताओं और स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। संस्थापक नेताओं में मुख्य अली ब्रदर्स के नाम से मशहूर मोहम्मद अली जौहर और शौकत अली थे। इंडियन नेशनल कांग्रेस के राष्ट्रवादी नेता अबुल कलाम आजाद अपने मुख्य प्रारंभिक संरक्षकों में से एक थे। मोहम्मद अली जौहर जामिया के पहले कुलगुरु बने। जाकिर हुसैन ने 1927 में अपने अशांत समय में विश्वविद्यालय को संभाला और सभी कठिनाइयों के माध्यम से इसे निर्देशित किया था। उनकी मृत्यु के बाद उन्हें इसी विश्वविद्यालय के परिसर में दफनाया गया, जहां उनका मकबरा जनता के लिए खुला रहता है। बाद में मुख्तार अहमद अंसारी कुलपति बनाए गए। विश्वविद्यालय के मुख्य सभागार और स्वास्थ्य केंद्र का नाम उनके नाम पर रखा गया था, जो कि है महमूद अल हसन, अब्दुल मजीद ख्वाजा, आबिद हुसैन, हकीम अजमल खान, मोहम्मद मुजीब, जिनके नेतृत्व में जामिया एक डीम्ड विश्वविद्यालय बनाया गया। दिसंबर 1988 में जामिया को जामिया मिलिया इस्लामिया अधिनियम 1988 के तहत संसद द्वारा केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थिति दी गई थी। 2006 में सऊदी अरब के सुल्तान अब्दुल्ला बिन अल सऊद ने विश्वविद्यालय की यात्रा की और पुस्तकालय के निर्माण के लिए 30 मिलियन डॉलर का दान दिया था। वो पुस्तकालय डॉक्टर जाकिर हुसैन लाइब्रेरी के रूप में जाना जाता है, जो कि एक सेंट्रल लाइब्रेरी है। कैंपस परिसर एक बड़े क्षेत्र में वितरित किया गया है। इसकी कई इमारतों का आधुनिकीकरण किया जा रहा है। हरियाली और वनों का समर्थन यहाँ पर किया जाता है। विश्वविद्यालय के सुंदर क्रिकेट मैदान ने रणजी ट्रॉफी मैचों और महिलाओं के क्रिकेट टेस्ट मैच की मेजबानी की है। अपने साथ फैकल्टीज के अलावा जामिया में Anwar Jamal Kidwai mass communication research centre है। इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी फैकल्टी, ललित कला फैकल्टी, सैद्धांतिक भौतिकी केंद्र और मौलाना अहमद अली जौहर अकादमी जैसे सीखने के और शोध के केंद्र हैं। अब जानते हैं जामिया मिलिया इस्लामिया की फैकल्टी के बारे में। यहाँ पर नौ संकाय हैं, जिसके तहत ये अकादमिक और विस्तार कार्यक्रम प्रदान करता है। कानून फैकल्टी, यहाँ पर फारसी, उर्दू, अरबी, अंग्रेजी और आधुनिक यूरोपीय भाषाएं, पर्यटन, आतिथ्य, हिंदी, इतिहास और संस्कृति, संस्कृत, ललित कला संकाय, फ्रेंच भाषा और साहित्य, तुर्की भाषा और साहित्य जैसे विषय पढ़ाए जाते हैं। इसके अलावा चित्र, मूर्ति, अप्लाइड आर्ट्स, कला शिक्षा, ग्राफिक कला, कला इतिहास और कला प्रशंसा। कैंपस में भारतीय चित्रकार एम एफ हुसैन के नाम पर एक कला गैलरी भी है। इसके अलावा यहाँ पर सामाजिक विज्ञान के फैकल्टी भी हैं। मनोविज्ञान, अर्थशास्त्र, वयस्क और निरंतर शिक्षा, राजनीति विज्ञान, नागरिक शास्त्र, सामाजिक कार्य, वाणिज्य और व्यापार अध्ययन, सोशल साइंस और संकाय गुलिस्तान ए गालिब के आसपास स्थित है, जो कि इसे आमतौर पर मुख्य परिसर के रूप में जाना जाता है। साथ ही आप भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, अंकशास्त्र, भूगोल, जीवशास्त्र, कंप्यूटर विज्ञान, जीव सूचना विज्ञान, जैव प्रौद्योगिकी, यूनानी फार्मेसी में डिप्लोमा, शिक्षा संकाय यहाँ पर कर सकते हैं। यदि आपको शैक्षणिक अध्ययन करना है उसके लिए भी ये आपको बेस्ट प्लेस लगेगी। जब भी आप किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं तो सबसे पहले आपके मन में विचार आता है प्लेसमेंट का। तो इसलिए हम इस वीडियो में आपको बताएंगे jamia millia islamia की Placements के बारे में। ये मास कम्युनिकेशन और जर्नलिज्म के लिए बेस्ट कॉलेज माना जाता है। साथ ही ये एक वेल नोन और रिनाउंड यूनिवर्सिटी है, इसलिए अगर आप यहाँ पर एडमिशन लेते हैं तो आपको प्लेसमेंट की चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी पड़ेगी। हम आशा करते हैं कि आपको jamia millia islamia के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त हो गई होगी। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो हमसे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। साथ ही हमें सपोर्ट कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, जिससे हमें मोटिवेशन मिलेगा और भी अच्छी वीडियोस बनाने का। धन्यवाद।